Hello and welcome everyone. आज हम लोग इस वीडियो में blimp के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Blimp क्या है, कैसे काम करता है और इस वीडियो का सबसे जो मेन पॉइंट है कि ये जो blimp है वो आजकल क्यों नहीं दिखते, ऐसा क्या हुआ कि blimp ही दिखना बंद हो गए। So let's start the video. So blimp क्या है? Blimp एक तरीके का एयर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है। जैसा आप लोग हेलीकॉप्टर, airplanes ये सब देखते हैं, सिमिलर टू that blimp भी हुआ करते थे। हुआ करते थे क्यों, वो मैं आगे डिस्कस करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल blimp का एक बेसिक प्रिंसिपल देख लें कि वो blimp काम कैसे करता था। ओके, तो इस फिगर में हम लोग देख सकते हैं blimp एक काफ़ी बहुत ही बड़े साइज़ की मशीन कह सकते हैं और बहुत ही बड़े साइज़ का सिस्टम होता था, जिसमें कि एक वेरी बिग साइज बैलून होता था और उसके अंदर एक डेंसर गैसेस फिल किया जाते थे जो कि एयर से भी डेंस हो। और ऐसा क्यों किया जाता था कि जैसे ही अगर उस डेंस गैस को उस बैलून में फिल करके एयर में हम लोग छोड़े तो वो एयर में फ्लोट करने लगे। और उस बैलून के पीछे हम लोग थ्रस्ट भी लगाते थे, विंग्स भी लगाते थे, जिससे कि वो बैलून जिससे कि वो बैलून क्या हो, आगे पीछे और लेफ्ट राइट हो सके। साथ में ही नीचे अगर आप छोटा सा कैबिनेट देखेंगे तो उस कैबिनेट में क्या होते थे, पैसेंजर बैठ सक बैठते थे। तो इसमें आप देख सकते हैं कि इतनी बड़ी एक डिवाइस होती थी और उसमें इतना छोटा सा एरिया रहता था जिसमें कि पैसेंजर बैठते थे। तो वो जो पूरा सिस्टम था बैलून, उसको हम लोग airship भी कहते थे, वो एयर में फ्लोट करता था जिससे हम लोग एयर में ट्रेवल कर सकते थे। ओके, तो ये जो फर्स्ट blimp था, जो दुनिया का सबसे पहला फर्स्ट blimp था, वो 1852 में बनाया गया और उसको उस समय ट्राई किया गया और you can say उस समय उसको फर्स्ट टाइम उड़ाया गया। ओके, जब ये नया नया बना था उस समय लोगों ने कहा कि ये वर्ल्ड का फ्यूचरिस्टिक एयर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होगा, जबकि हम जानते हैं कि आज कौन से एयर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम यूज किए जाते हैं। ओके, और उस समय ज़्यादा से ज़्यादा जो होता था वो मिलिट्री पर्पज़ के लिए ही यूज़ करते थे, क्योंकि ये काफ़ी कॉस्टली होता था, क्योंकि इतने बड़ी डिवाइस बनाना, ऊपर से उसमें इतना डेंसर गैस पूरा फिल करना, और ये काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी कवर करता था एयर में। तो ये ये तो हो गया कि blimp के बारे में कि blimp कब बना और blimp का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो कैसे काम करता है। तो ऐसा क्या हुआ आजकल ये blimp हमें नहीं दिखते हैं। 1937 में यूनाइटेड स्टेट में एक accident हुआ जिसका नाम था hindenburg disaster. इसमें क्या हुआ कि ये जो blimp था वो एक इलेक्ट्रिक टावर के पास से गुजरा और जो अंदर के जो डेंसर गैसेस थे और जो इलेक्ट्रिक टावर था वो आपस में रिएक्ट करके एक इलेक्ट्रिक स्पार्क जनरेट करते हैं, जिसकी वजह से blimp में क्या होती है, आग पकड़ लेती है और उसके कारण उसमें कई सारे पैसेंजर्स घायल होते हैं और कुछ की डेथ भी हो जाती है। तो उस टाइम से blimp को पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के लिए बंद कर दिया गया क्योंकि इसमें काफ़ी रिस्क था। बट उसके बाद भी अगर आपने कभी blimp को देखा होगा किसी फ़ोटो में या मूवी में या किसी शो में, तो वो आपने जनरली एडवर्टीजमेंट पर्पस के लिए ही देखा होगा। पहले यही जो एडवर्टीजमेंट पर्पस के आपने जो blimp देखा है कभी या कभी फोटो में या कभी किताबों में पढ़ा होगा, वो सेम blimp पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी यूज़ किए जाते थे। सोचने वाली बात है।
और अगर प्रेजेंट की बात करें तो प्रेजेंट में वर्ल्ड में सिर्फ 25 blimp ही एग्जिस्ट करते हैं। और अगर आपने कभी फ्यूचर में या कभी आपने लास्ट दस ईयर में blimp देखा होगा रियल लाइफ में, तो आप समझ लीजिएगा कि आपने काफ़ी एक्सक्लूसिव टेक देखा है जो पुरानी टेक्नोलॉजी थी, क्योंकि ना ही अब इसका प्रोडक्शन किया जाता है, ना ही इसमें कोई रिसर्च की जाती है। आई होप कि ये छोटी सी नॉलेज या छोटे सा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। And thank you for watching.